कैसे हो दोस्तों? किसी competitive exam को क्रैक करने के लिए क्या होना चाहिए? एक डिस्टर्ब माइंड और कूल माइंड में किसकी पॉसिबिलिटी ज़्यादा है किसी एग्ज़ाम में क्वालिफाई करने की? बच्चे, कूल माइंड और क्लियर विज़न दोनों साथ साथ चलते हैं। जब आप शांत रहोगे तभी आपके पास क्लियर विज़न होगा कि आपको क्या करना है, कितना करना है, कैसे करना है। अगर आपके पास क्लियर विज़न नहीं है तो आप एग्ज़ाम क्वालिफाई नहीं कर सकते। लेकिन क्लियर विज़न आने के लिए आपको शांत रहने की कला सीखनी पड़ेगी। जानते हो बच्चों, जोकोविच को जानते क्या? टेनिस के नंबर वन प्लेयर हैं। उनके बारे में मैं पढ़ रहा था तो मुझे पता चला कि वो कई कई घंटे जाकर बौद्ध मंदिरों में चुपचाप अकेले बैठे रहते हैं। कहते हैं ऐसा करने से उन्हें बहुत शांति मिलती है, वो मेडिटेशन के स्टेट में चले जाते हैं और अपने काम पे बहुत ज़्यादा फोकस कर पाते हैं। मैं ये नहीं बोल रहा कि किसी एग्ज़ाम में क्वालिफाई होने के लिए सिर्फ शांत दिमाग की ही ज़रूरत है, मेहनत की भी उतनी ही ज़रूरत है। लेकिन मेहनत भी आप तभी कर पाएंगे जब आपका विज़न क्लियर हो, आप में डिस्ट्रैक्शन नहीं हो, आपको पता हो कि चीज़ें क्या कितनी कैसे करनी है। और ये तभी पॉसिबल है जब आपका दिमाग शांत हो। तो एक शांत दिमाग कुछ भी अचीव कर सकता है, किसी भी चीज़ पे फोकस कर सकता है और मेहनत भी कर सकता है। सफलता के लिए पहले शांत दिमाग होना ज़रूरी है और दूसरी चीज़ मेहनत करनी बहुत ज़रूरी है। मिलते हैं बच्चों।